जी हाँ दोस्तों, तो एक और वीडियो लेके मैं आ गया हूँ ऑन MetaHuman. तो इस बार मैं कोई ट्यूटोरियल वगैरह नहीं लाया या कोई एक्सप्लेनेशन वीडियो नहीं लाया हूँ, जस्ट मैं कुछ एक्सपेरिमेंट कर रहा था अपने 3D मॉडल्स के साथ। तो उस टाइम पे मैंने कुछ कुछ चीज़ें देखी इस MetaHuman पे, तो मैं सोचा कि जस्ट उस पर बात करूँ। तो थंबनेल और टाइटल देख के तो समझ में आ ही गया होगा कि क्या बताने वाला हूँ इसमें, तो उसी को मैं थोड़ा ब्रीफ में जाता हूँ कि कैसे ये पॉसिबल है। देखो, लास्ट टाइम जब मैंने MetaHuman कैरेक्टर्स बनाए थे तो उस पर मैंने मोस्टली फेसेस पे काम किए थे, ठीक है। फेस के रिंकल्स कैसे हैं, बॉडी पे कोई काम नहीं, बॉडी पे मैक्सिमम काम मेरे को मिला कि उसका स्मॉल मीडियम हाइट चेंज कर सकते हैं। बहुत सारे कस्टमाइजेशन है ही नहीं हमारे MetaHuman कैरेक्टर्स में। तो जो भी लोग अगर ऐसा मेरे पुराने वीडियो को मैं ऊपर टैग कर दूंगा MetaHuman के बारे में, जिसको मैं एडिट कर रहा था बैठ के, तो उसको मैं टैग कर दूंगा। प्लस मैं उसमें बताना चाहूँगा कोई 3D आर्टिस्ट है जो कैरेक्टर क्रिएशन करता है। इस वीडियो को बनाते बनाते मेरे को एक और चीज़ याद आया है कि कोई भी अभी तक MetaHuman के बारे में कुछ नेगेटिव बात नहीं किया है, ठीक है। और जब मैं ये वीडियो बना रहा था उस समय मैंने देखा कि लाइक सब लोग MetaHuman की बहुत तारीफ़ कर रहे हैं, MetaHuman बहुत अच्छा है, गेम्स में हर जगह MetaHuman को यूज़ कर सकते हैं, लेकिन किसी ने भी इसके सेकंड पार्ट को, डार्क साइड को नहीं बताया। मैं इसको एज अ न्यूट्रल वे में दिखाना चाहता हूँ कि लाइक अगर कुछ पॉजिटिव है इस MetaHuman का तो कुछ नेगेटिव साइड भी है। तो अगर आप इसमें इंटरेस्टेड हो तो आप ज़रूर देख सकते हो, क्योंकि बहुत अच्छा वीडियो होने वाला है ये। तो उसको पता होगा सिर्फ फेस बनाने से कुछ नहीं होता है, हमें बॉडी पे भी ध्यान देना पड़ता है किस तरह का बॉडी होगा, कैसा क्या होगा। तो सबसे पहला चीज़, वो MetaHuman ह्यूमंस तो बना रहा है, ठीक है, पर ह्यूमंस में वेरिएशन नहीं दे पा रहा है। अब variation in the sense body width कितना होगा, कितना मोटा मोटा इंसान है, पतला इंसान है, किस तरह का इंसान है। फेस पे झुर्रियाँ आना तो स्टार्ट हो गया, अगर जैसे जैसे एज हो रहा है तो सिर्फ फेस पे तो झुर्रियाँ नहीं आएगा, पूरे बॉडी पे रिंकल्स आने स्टार्ट हो जाएंगे। तो बॉडी पे किस तरह के रिंकल्स आ रही है, सब कुछ भी उसमें ऑप्शन नहीं है। सिर्फ हेड से रिलेटेड जितने डिटेल्स हैं सब बस हेड से रिलेटेड डिटेल्स ही हैं उस MetaHuman एप्लीकेशन के अंदर। मेरे को फ्यूचर का नहीं पता, हो सकता है फ्यूचर में ये लोग और नया अपडेट लेते हैं जिसमें हम बॉडी कस्टमाइजेशन भी दे सकते हैं, बट फिलहाल जिस अपडेट पे मैं काम कर रहा था उस अपडेट तक तो कोई ऐसा अपडेट नहीं आया कि हम बॉडी पे कस्टमाइजेशन कर सके। दैट मीन्स कि कैरेक्टर आर्टिस्ट जो हैं, जो कैरेक्टर बनाते हैं खुद से, उनका अभी भी वैल्यू इस मार्केट में है कि लाइक प्री मेड आपको फेस वगैरह मिल जा सकते हैं, लेकिन अगर आपको बॉडी वगैरह बनाना है या कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें बनानी है प्रॉप्स, तो वो आपको खुद से ही बनाना पड़ेगा। लाइक मो, मोटा इंसान बनाना है या फिर बॉडी बिल्डर इंसान बनाना है, वो सारी चीज़ें आपको खुद से ही डालने पड़ेंगे। इनफैक्ट आप एब्स भी नहीं उसमें सेटअप कर सकते कि फोर एब्स होंगे या एट एब्स होंगे, आप खुद से कुछ नहीं सेटअप कर सकते। जो फेस से रिलेटेड है बस उन्हीं चीज़ों पे आप काम कर सकते हो यहाँ पे। हाँ, ये बात मैं मानता हूँ कि लाइक MetaHuman बहुत अच्छा है, मतलब अगर आप कैरेक्टर बनाना चाहते हो, लेकिन कैरेक्टर में भी बहुत सारी अलग अलग चीज़ें आती है। मेरे को लाइक हैंड में फिंगर्स कितने चाहिए, बहुत सारे लोगों के पास टेन से ज़्यादा फिंगर्स होते हैं, लाइक ट्वेल्व फिंगर्स होते हैं। अगर मेरे को ट्वेल्व फिंगर्स का कोई कैरेक्टर चाहिए, या फिर मेरे को बॉडी में बेली का वैल्यू अमाउंट इंक्रीज डिक्रीज करना है, यार ये सब के ये सब तो गेम्स के अंदर भी आने लगा है कि लाइक साइबर पंक में या फिर जी टी ए या पबजी जैसे गेम्स में भी आने लगा है कि आप बेली का साइज़ कंट्रोल कर सकते हो या फिर हेयर स्टाइल चेंजेस कर सकते हो। तो अगर ये सारी चीज़ें गेम में आ सकती हैं तो हमारे इस MetaHuman सॉफ्टवेयर के अंदर क्यों नहीं आ सकती, या ब्राउज़र ऐप जो है इसके अंदर क्यों नहीं आ सकती है। तो मैं यही बोलूँगा कि लाइक ये पूरी तरह से रेडी टू यूज़ नहीं है। अगर फेस ही इस पे मेरे को एडिट करना है तो तो मैं नॉर्मली भी कर लूँ, मैं मैनुअल ज़्यादा कस्टमाइजेशन कर सकता हूँ ज़ीब्रश पे इंस्टेड ऑफ आपका MetaHuman यूज़ करना। हाँ, रीटोपोलॉजी के मामले में सही है कि मेरे को रीटोपोलॉजी का मेहनत नहीं करना पड़ेगा, रीटोपोलॉजी ऑटोमेटिकली सेटअप हो जाता है। But it's not about retopology. अगर मेरे को कोई exact same to same human बनाना है, लाइक मेरे को ऋतिक रोशन बनाना है, टॉम क्रूज बनाना है, या कोई भी ऐसा कैरेक्टर बनाना है जो डिट्टो रियल लाइफ कैरेक्टर से मैच करता हो, तो वो भी मैं नहीं कर सकता हूँ। जो MetaHuman है वो मोस्टली एनपीसी बनाने में काम आ सकता है या फिर रैंडम ह्यूमंस बनाने में काम आ सकते हैं, लेकिन एग्जैक्ट ह्यूमन अगर मेरे को ऋतिक रोशन चाहिए अपने किसी 3D प्रोजेक्ट में तो वो मैं नहीं बना सकता हूँ। उसके लिए मेरे को स्पेसिफिकली 3D कैरेक्टर आर्टिस्ट चाहिए होगा ही होगा, ठीक है। बिना 3D कैरेक्टर आर्टिस्ट के इम्पॉसिबल है वो करना, ठीक है। तो बहुत सारे जगह हैं जहाँ पे आपको अभी भी ट्रेडिशनल, भले ही MetaHuman एआई नहीं है, ठीक है, MetaHuman is not an AI. अगर आप सोच रहे हो कि MetaHuman एआई है, नहीं, ये मल्टीपल प्रीसेट्स इसके अंदर बने बनाए हैं, उन्हीं प्रीसेट्स को यूज करके ये कैरेक्टर क्रिएट करता है, ठीक है, या कैरेक्टर कस्टमाइजेशन का ऑप्शन देता है। हर सॉफ्टवेयर में फ्लॉज होते हैं, ठीक है। इंस्टेड ऑफ यूजिंग दिस, अगर मैं कैरेक्टर ज़ीब्रश पे बनाता हूँ वो ज़्यादा इफेक्टिव बनेगा मेरे को, क्योंकि जो बने बनाए पहले से ऐसे सॉफ्टवेयर जो आते हैं जो कैरेक्टर क्रिएटर के नाम पे बिक रहे हैं, वो, वो जितने भी मैंने ट्राई किए हैं, आई क्लोन का ट्राई किया है या फिर जिस MetaHuman का ट्राई किया, जितने भी अभी तक मैंने ट्राई किया उसमें से देखा है कि लाइक अगर मेरे को कोई एक एग्जैक्ट फिगर बनाना है, लाइक कोई भी हॉलीवुड सुपरस्टार ले लो या बॉलीवुड सुपरस्टार, कोई भी एग्जैक्ट उसका फेशियल स्ट्रक्चर सब मैच करना चाहिए 3D मॉडल के हिसाब से, या मैं अपना ही 3D मॉडल बनाना चाहता हूँ तो वो मैं नहीं कर सकता हूँ इन कैरेक्टर क्रिएटर्स को यूज करके। So I need to be focus on ZBrush and character creator. अगर कैरेक्टर क्रिएटर मेरे को बेस ह्यूमन का फेस बना के दे दे रहा है तो उसमें मॉडिफाई करने के लिए मेरे को एनी how ZBrush पे जाना पड़ेगा, ज़ीब्रश पे जाके चेंजेस लाने पड़ेंगे, ऐसे नहीं पॉसिबल है कुछ भी। बहुत सारी चीज़ें हैं, हो सकता है कि धीरे धीरे नए अपडेट्स के साथ वो सारी चीज़ें फिक्स होती जाएं, पर जब तक ये फिक्स नहीं होता है तब तक मैं बोलूँगा कि अगर आप मेरे पुराने वीडियो को देख के इंस्पायर हो चुके हो तो ज़्यादा इंस्पिरेशन लेने का ज़रूरत नहीं है क्योंकि बहुत सारी चीज़ें उसमें मिसिंग है। ये वीडियो जस्ट एक अलर्ट वीडियो था कि लाइक आप मेरे एक वीडियो को देख के तुरंत मोटिवेट ना हो जाए और सीधा अपने पाइपलाइन को स्विच ना कर लें। अपने पाइपलाइन में आप चीज़ों को और एक्सप्लोर करें। हो सकता है कभी मैं कुछ चीज़ बता रहा हूँ उसमें कुछ फ्लॉज निकल सकते हैं, तो मैं अगर मेरे साइड से मेरे को पता चलता है तो मैं उसे अपने के लिए एक नया वीडियो बना दूंगा, बट नहीं तो आप भी एक आर्टिस्ट हो। आर्टिस्ट का काम होता है रिसर्च करना, रेफरेंस गैदर करना, इन्फॉर्मेशन लेना। तो ये सब आप करो अपने साइड से भी, ताकि आप जो नेक्स्ट कैरेक्टर या नेक्स्ट सीन या कोई भी गेम बना रहे हो तो वहाँ पे आप मेरे वीडियो से इन्फ्लुएंस ना होके खुद का रिसर्च करके आप देखो कि हाँ जो मैं सॉफ्टवेयर यूज़ कर रहा हूँ उनमें क्या-क्या चीज़ें फ़ायदेमंद है, क्या प्रोज एंड क्या कॉन्स हैं। तो यस, रिसर्च हर समय ज़रूरी होता है और MetaHuman जस्ट एक एसेट क्रिएशन टूल है, ठीक है, कि आप एक एसेट्स आप एसेट्स क्रिएट कर सकते हो, बट उस एसेट्स पे वेरिएशन या real life three D real life human के अराउंड कुछ उस पर डिटेल्स वगैरह ऐड नहीं दे सकते हो। वो बस एक बेसिक प्रीसेट्स को यूज़ कर करके कर करके एक कस्टमाइजेशन आपको दे दिया है कि हाँ इतना ही प्रीसेट है आपके पास, इतना ही बाउंड्री है, इस बाउंड्री के पार आप नहीं जा सकते हो। On the other hand ZBrush और अलग-अलग स्कल्पटिंग सॉफ्टवेयर या मॉडलिंग टूल्स अगर आप यूज़ करते हो माया के, ब्लेंडर के, तो वहाँ पे मल्टीपल चीज़ें मिलती हैं। आप मेरा ditto same to same face create कर सकते हो, बट स्टिल अगर आपको कैरेक्टर क्रिएशन नहीं आता तो आप फोटोग्रामेट्री यूज़ करके भी काम कर सकते हो। जी हाँ, फोटोग्रामेट्री भी एक ऐसा टूल है जिसको यूज़ करके फोटोज़ को यूज़ कर करके कर करके आप 3D मॉडल बना सकते हो। इसमें मैंने बहुत पहले एक वीडियो बनाया था, हो सकता है अभी वो वीडियो आउटडेटेड हो गया हो। तो नेक्स्ट मैं अभी हाल फिलहाल में एक और नया वीडियो बनाऊंगा फोटोग्रामेट्री के ऊपर, जिसमें मैं एक्सप्लेन करूंगी फोटोग्रामेट्री है क्या, ठीक है। सो उसको थोड़ा सा और डिटेल में एक्सप्लेन करने का ट्राई करूंगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। इस वीडियो में बस यही बताना था कि लाइक जो मेरा पुराना वीडियो था उसमें सिर्फ फेस के, उसने बस फेस को मॉडल किया था, ठीक है। लेकिन अभी मैंने और डिटेल में इसको प्रोजेक्ट को एनालाइज किया, अपने पुराने यूट्यूब वीडियो को एनालाइज किया, तो पता चला कि लाइक इसमें बॉडी को तो मैं चेंजेस नहीं ला सकता, बॉडी में कोई चेंजेस ही नहीं ला पा रहा हूँ, हैंड्स में नहीं चेंजेस ला पा रहा हूँ, मेरे बैक में या फिर लेग्स में कोई चेंजेस नहीं ला पा रहा हूँ, सिर्फ फेस पे ही चेंजेस हो रहे हैं। ऐसे चेंजेस लाने का फ़ायदा ही क्या, ठीक है। तो मिलते फिर किसी और टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय।